नमस्कार, स्वागत है आपका Self Study के चैनल पर। और आज हम अपनी इस वीडियो में चर्चा करने वाले हैं कि जो हिन्दू मंदिर हैं वो भारत सरकार के नियंत्रण में क्यों है और हमारे देश के अंदर जो temples हैं वो कैसे रन किए जाते हैं, कैसे उनका संचालन होता है, कैसे उनका प्रशासन होता है, क्या वो स्वतंत्र रूप से चलते हैं या फिर सरकार उनके ऊपर नियंत्रण रखती है तो कितना उनके ऊपर नियंत्रण रखती है, क्या केवल ये हिन्दू मंदिरों के ऊपर ही लागू है या फिर अदर जो रिलीजन है जैसे सिख हो गया, चाहे इस्लाम हो गया, उनके ऊपर कैसे कंट्रोल किया जाता है सरकार के द्वारा, या वहाँ की कम्युनिटी अपने जो रिलीजियस जो temples हैं या भी जो पूजा स्थल हैं उनको अपने अकॉर्डिंग अपने कम्युनिटी के द्वारा रन करते हैं। इन तमाम चीज़ों को हम बहुत अच्छे से कवर करने वाले हैं इस वीडियो में। अब ये विषय जो है वो चर्चा में क्यों आया इसको भी हम डिस्कस करेंगे। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले पीडीएफ के बारे में बता देता हूँ। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको टेलीग्राम का एक चैनल दिया, उसका लिंक मिलेगा, तो उस चैनल पे जाएंगे तो आपको इस वीडियो की पीडीएफ भी डाउनलोड वहां से कर सकते हैं। तो ये होगी बस इतनी इन्फॉर्मेशन। अब स्टार्ट करते हैं आज का जो अपना टॉपिक है। देखिए, अभी कुछ पहले, कुछ समय पहले क्या हुआ था, एक विषय जो है काफी ज्यादा चर्चित हुआ था, कंट्रोवर्सी हो गई थी। कंट्रोवर्सी क्या हुई कि भगवान वेंकटेश्वर जो मंदिर है वहां पर क्या हुआ, लड्डू के प्रसाद में जो घी की बात की गई कि उसमें मछली का तेल मिला हुआ है, चर्बी मिली हुई है उन लड्डू के अंदर। तो ये जो कथित मिलावट की जांच को लेकर Supreme Court ने ऑब्वियसली यहाँ पर कहा है कि वो चीजें चल रही हैं, उनकी एक तरीके से जांच चल रही है। तो जैसे ये बात जो है वो सामने आई तो जो Hindu संगठन है उन्होंने कहा कि मंदिरों को जो सरकारी नियंत्रण है उनसे मुक्त कराया जाए। ये बात जो है वो काफी टाइम से ये जो Hindu संगठन है वो करते आ रहे हैं, कब से करते आ रहे हैं इसको भी हम देखेंगे। तो ये फिर से विषय उठ गया कि जो आपने कंट्रोल कर रखा है ना मंदिरों के अंदर, ये आप दूर हटिए, मंदिरों के ऊपर सरकारी कंट्रोल नहीं होना चाहिए, ये मांग फिर से उठ गई। तो Vishwa Hindu Parishad ने देशव्यापी अभियान की घोषणा की है और Andhra Pradesh के जो उप मुख्यमंत्री हैं Pawan Kalyan जी, उन्होंने मंदिरों से संबंधित सभी मुद्दों पर विचार करने के लिए एक Sanatana Dharma Rakshana Board का भी गठन का आह्वान किया। तो यहां से आप समझते हैं कि ये जो विषय है वो चर्चा में आया है कि Hindu मंदिरों के ऊपर सरकारी नियंत्रण है। अब सरकार नियंत्रण क्यों करती है, कहां से ये चीजें स्टार्ट हुई, हम बहुत पीछे टाइम से इन सब चीजों को देखेंगे। तो अब आगे चलते हैं। तो देखिए, भारत में धार्मिक स्थल कैसे चलाए जाते हैं एक बार इसको समझ लीजिए। जो भी Muslim हैं, ईसाई हो गए, तो वहां का जो एक जो रिलीजियस इंस्टीट्यूशन है वो ये कैसे रन करते हैं। तो Muslim और ईसाई जो है अपने रिलीजियस इंस्टीट्यूशन अपनी कम्युनिटी के द्वारा ट्रस्ट बनाया होता है या फिर कोई कम्युनिटी, कोई कह सकते हैं कि कोई कमेटी बनाई होती है। तो ये तो अपनी कमेटी के द्वारा अपने रिलीजियस इंस्टीट्यूशन यानी कि जो पूजा स्थल है, धार्मिक संस्थान है, वो अपने द्वारा ये संचालन करते हैं उनका, यानी कि इन्हीं के हाथ में है अपने धर्म के जो इंस्टीट्यूशन है, संस्थान है, उनको चलाना। हालांकि सिख हो गए, उनके भी जो धार्मिक संस्थान है वो उनकी कम्युनिटी के द्वारा संचालित किए जाते हैं। हाँ, सरकार का भी इंटरफेयर होता है सिख जो धार्मिक संस्थान है उनके अंदर, लेकिन बहुत हद तक होता है, मतलब एक लिमिटेड उनका नियंत्रण होता है।
मेन जो नियंत्रण है सरकार का वो है Hindu temples के ऊपर। तो भारत में लगभग 30 लाख पूजा स्थल में हिन्दू मंदिर सबसे ज्यादा है। ये 2011 की जनगणना के अकॉर्डिंग ये बात बोली गई है। तो अब आप समझ लीजिए, तो Muslim और ईसाई जो हैं उनका, या फिर कहूं कि सिख जो हैं, उनके जो धार्मिक स्थल हैं वो उनकी कम्युनिटी के द्वारा रन किए जाते हैं, या उन्होंने अपना कोई ट्रस्ट बनाया होता है, उन्होंने अपनी कोई कमेटी बनाई होती है, तो उसके द्वारा वो रन किए जाते हैं। तो ये होगी हमारे सामने एक अलग बात। लेकिन जो हिन्दू मंदिर है उनके ऊपर किसका कंट्रोल है, सबसे ज्यादा जो कंट्रोल सरकार का आता है वो हिन्दू मंदिर के ऊपर ही आता है। ये कहाँ से शुरू हुआ है, हिस्ट्री को भी हम देखेंगे। तो तमिलनाडु में मंदिरों का जो प्रबंधन है, राज्य में एक जो हमारे सामने आती है, इसको इंग्लिश में पढ़ेंगे, हिंदी में थोड़ा सा डिफिकल्ट हो जाता है। जो तमिलनाडु है हमारे सामने आ जाता है Hindu religious and charitable endowments, ये एच आर एंड सी, इसके द्वारा जो है वो Hindu temples को रन किया जाता है। ये एक सरकारी संस्थान है, खुद वहां की जो तमिलनाडु सरकार है उन्होंने ये एक कमेटी या फिर एक ट्रस्ट, आप इसको भी कुछ भी कह सकते हैं, ये बनाया हुआ है। तो इसके द्वारा जो है वहां के टेम्पल जो है वो रन किए जाते हैं। आंध्र प्रदेश के द्वारा तिरुपति मंदिर चलाने के लिए तिरुमला तिरुपति देवस्थानम यानी टीटीडी, वहां ये जो है एक ट्रस्ट या फिर एक हेड बनाया हुआ है जिसके द्वारा वहां के जो तिरुपति मंदिर है वो चलाए जाते हैं। राज्य बड़े मंदिरों से जो चढ़ावा या जो दान होने वाली जो इनकम होती है उसका कुछ हिस्सा अपने पास रख लेते हैं। वो क्यों रखते हैं? वो कहते हैं कि सरकार अपने पास रख लेती है कि आप और मैं या फिर कोई भी जो आम जनता है जो मंदिर में जाती है, दान दक्षिणा करते हैं, तो जो दान आता है, तो जो भी रुपया आता है मंदिर में से, उसमें से कुछ हिस्सा कौन रख लेता है? सरकार रख लेती है। क्यों रख लेती है? उनका कहना यह है कि हम उस हिस्से का यूज करेंगे जो छोटे मंदिर हैं उनके प्रशासन के लिए, उनके रख रखाव के लिए, या फिर और गति अधि और अलग गतिविधियां यानी कल्याणकारी गतिविधियां उनके अंदर उपयोग करेंगे जो मंदिर से जुड़ी भी हो सकती हैं और नहीं भी हो सकती हैं। यहाँ पे चीजें ध्यान देने वाली हैं। उन्होंने कहा है या तो हम मंदिरों के लिए भी यूज कर सकते हैं या फिर हम अलग एक्टिविटीज के लिए भी यूज कर सकते हैं। जैसे कि अलग एक्टिविटीज क्या होगी, जैसे अस्पताल हो गया, या फिर ऑर्फनेज यानी अनाथालय हो गया, स्कूल कॉलेजेस हो गया, उनको चलाना हो गया, या फिर कोई सेक्युलर एक्टिविटी होगी, सेक्युलर शिक्षा प्रदान करनी होगी। तो ये सारी चीजें किससे कर सकते हैं? वो जो भी बड़े-बड़े मंदिर हैं उनमें जो चढ़ावा आ रहा है, जो दान आ रहा है, उनके एक हिस्से का यूज कर सकती है सरकार। तमिलनाडु, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, केरल, महाराष्ट्र, उड़ीसा, हिमाचल प्रदेश, बिहार, मध्य प्रदेश, राजस्थान सहित कई राज्यों ने एक ऐसे कानून बना रखे हैं जहां पर वहां की जो सरकारें हैं उनको मंदिर या उनकी आय या उनका एक्सपेंडि-, जो एक्सपेंडिचर होता है यानी जो खर्च होता है उनके ऊपर नियंत्रण करने की शक्तियां उनको मिलती है। यानी कि वहां की जो सरकारें हैं, जितने भी राज्य मैंने आप लोगों के सामने यहाँ पर लिखे हुए हैं या बोले हैं, उन्होंने अपने लिए कुछ ऐसे कानून बना दिए ताकि उनकी सरकार को वहां पावर मिले, ताकि वो temples यानी मंदिर के ऊपर कंट्रोल स्थापित कर सकें। अब आते हैं आगे।
जम्मू कश्मीर के अंदर पूर्ववर्ती राज्य जैसे कि जम्मू कश्मीर श्री माता वैष्णो देवी तीर्थ स्थल अधिनियम 1988 ये बनाया हुआ है, जिसका उद्देश्य क्या होता है, विशेष रूप से जम्मू के कटरा में वैष्णो देवी माता मंदिर का प्रबंधन करना यानी एडमिनिस्ट्रेशन करना। राज्यों को संविधान के आर्टिकल 25 क्लोज टू से ऐसे कानून बनाने की शक्ति प्राप्त होती है। अब बात आती है कि राज्य अगर ये कर रहा है, क्योंकि हमारे संविधान में तो ये बात बोली गई है कि कोई भी इंसान अपने धर्म को फॉलो कर सकता है और वहां पर कोई भी टैक्स की वहां पर बातें नहीं बोली गई है कि भाई अगर उनको धर्म के ऊपर अगर इनकम हो रही है तो ये सब चीजें टैक्स से दूर रखी जाएंगी, वो अपने धार्मिक संस्थान को आगे बढ़ा सकते हैं। तो जहां पर इतनी बात बोली जाती है तो क्या राज्यों के पास ऐसी पावर है क्या, क्या संविधान उनको ऐसी पावर देता है? तो यहाँ पर आर्टिकल 25 का क्लोज टू ये बात बोलते हैं कि राज्य जो है वो ऐसे कानून बनाने की शक्ति है या फिर उनको ऐसी संविधान जो है ऐसी कानून बनाने की शक्ति प्राप्त कर देता है जिसके तहत सरकार जो है वो धार्मिक अभ्यास से जुड़ी किसी भी आर्थिक, धार्मिक अभ्यास ध्यान से समझना, धार्मिक यानी रिलीजियस एक्टिविटी से जुड़ी कोई भी ऐसी एक्टिविटी जिसे आर्थिक यानी इकोनॉमिक यानी इनकम, वित्तीय यानी फाइनेंशियल, राजनीतिक यानी पॉलिटिकल या अन्य धर्मनिरपेक्ष यानी सेक्युलर गतिविधियों को कंट्रोल या उनके ऊपर प्रतिबंध करने की शक्ति मिलती है। और सामाजिक कल्याण और सुधार या सार्वजनिक चरित्र की Hindu धार्मिक संस्थाओं को हिंदुओं के सभी वर्गों और वर्गों के लिए खोलने के लिए कानून बना सकती है। मतलब ये हुआ कि इनके पास, सरकार के पास ये पावर आती है संविधान के थ्रू कि अगर कोई भी वो उनके ऊपर कंट्रोल कर रहे हैं, मंदिर के ऊपर ये कंट्रोल कर रहे हैं, तो जो भी हिंदूज के अंदर जो भी आपको पता है कास्टिज्म है, तो कास्टिज्म के अंदर जो लोग कईयों को आने नहीं देते मंदिर में, जैसे बात बोली जाती है कि मंदिर के अंदर इन लोगों को नहीं आने देंगे, तो सरकार क्या करती है कि वो उन लोगों को अंदर आने के लिए अनुमति देती है, तो सरकार का वहां इंटरफेयर रहता है। और यही सबसे बड़ा मुद्दा आता है कि क्यों हमारे देश के अंदर मंदिरों को सरकार के नियंत्रण से मुक्त क्यों नहीं किया जा रहा, क्योंकि बार बार सरकार का यह तर्क होता है कि अगर हमने ये मंदिर अगर लोगों के हवाले कर दिए तो वहां पर एक तरीके से भेदभाव हो जाएगा। जो अदर कास्ट हैं, जैसे शेड्यूल कास्ट है, एससी एसटी कम्युनिटी जैसे कहा जाता है कि उनको मंदिरों के अंदर एंट्री बैन कर दी जाएगी, तो हम उनके प्रोटेक्शन के लिए काम कर रहे हैं। जो एक्चुअल में ये बात बोली जाती है, जो अपने डिफेंड में ये बात बोलते हैं। धार्मिक बंदोबस्ती संस्थाएं, धार्मिक बंदोबस्ती और जो संस्थाएं होती हैं, सातवीं अनुसूची के तहत सूची नंबर थ्री समवर्ती कंकरेंट जो थर्ड सूची आती है, जैसे सेंट्रल लिस्ट होती है, स्टेट लिस्ट होती है, एक समवर्त कंकरेंट लिस्ट भी होती है, जहां पर क्या होता है कि केंद्र और राज्य दोनों कानून बना सकते हैं, उसके तहत ये सब चीजें रखी गई हैं। यानी कि राज्य भी कानून बना सकती है और सेंटर भी कानून बना सकती है। अगर दोनों ही कानून बनाए इन सब विषयों के ऊपर, जैसे कि temples के ऊपर, यहाँ पर कोई ट्रस्ट बनाया गया इनके ऊपर, तो अगर सेंटर ने कोई कानून बना दिया तो सेंटर का कानून वैलिड होगा। अगर सेंटर ने कानून नहीं बनाया तो राज्य अपने कानून बना के चलते हैं, और ज्यादातर देखा जाए तो राज्य ने ही अपने कानून वहां पर बना रखे हैं।
तो हिन्दू मंदिर के ऊपर सरकारी नियंत्रण कैसे आ गए, क्या मतलब इसकी क्या हिस्ट्री रहती है? तो देखिए, अगर हमारे अगर हम हमारे इंडियन हिस्ट्री को देखते हैं तो हिस्टोरिकल एविडेंस हमारे सामने आते हैं, जो ये भी कंस्ट्रक्शन हुई, इतने महान महान मंदिर आपके सामने देते हैं, दिखते हैं, इतने विशालकाय मंदिर आपके सामने आते हैं। तो ये इनकी जो डेट पता चलती है वो मौर्य काल के 321 से एक सौ पिचासी बी सी ई, यानी कि लगभग आज से तेईस सौ चौबीस, तेईस सौ लगभग, ऐसा समझ लो साढ़े तेईस सौ साल पहले की बात आती है। तो उस वक्त बनाने स्टार्ट हुए थे। तो वहां पर क्या हुआ कि जो राजा हैं, जो नोबल्स यानी जो अमीर लोग हैं, उन्होंने अपनी जमीन, अपने पैसे जो है वो दान किए थे, रुपए जो है वो दान किए temples के लिए, मंदिर के लिए। और ये temples बने जिनसे क्या हुआ, एक ऐसा सेंटर बन के हमारे सामने है जो कल्चर को, जो इकोनॉमी को बढ़ावा दे रहा था। और जो भी बहुत बड़े-बड़े जो temples हुआ करते थे, उन्होंने क्या किया, जो कृषि है, जो सिंचाई है, जो मेन इंपॉर्टेंट है आर्थिक चालक का, यानी कि इकोनॉमिक ड्राइवर्स हैं, उनके उत्थान के लिए उन्होंने काम किए। मतलब कि राजाओं ने, अमीरों ने मंदिर बनाए। मंदिर क्या बने, मंदिर एक सांस्कृतिक और एक अर्थव्यवस्था के केंद्र में उभर कर सामने आए। अर्थव्यवस्था के केंद्र में कैसे उभर कर सामने आए, क्योंकि मंदिरों ने बहुत सारे ऐसे काम किए जिससे कृषि के लिए, जहां पर नहर नहीं है तो वहां पे सिंचाई के लिए बढ़ावा दिया। अब क्या होता है, ये तो आपके सामने एक छोटी सी हिस्ट्री होगी, लेकिन इसके बाद क्या आता है, मध्यकालीन युग स्टार्ट हो जाता है। यानी कि आपको पता है मुगलों ने अटैक करना स्टार्ट कर दिया था भारत के ऊपर। ऑब्वियसली क्यों? क्योंकि मुगल जो थे वो भूखे नंगे लोग थे। अब आपको पता ही है कि कोई अगर एक समृद्ध इंसान है, आप अच्छे खासे घर से आते हैं, आपके पास कोई कमी नहीं है, तो आप क्यों किसी के घर पे डाका डालेंगे? कोई इंसान किसी के घर पे डाका तभी डालता है जब उसके घर में भूख होती है, वो भूखे नंगे लोग होते हैं। तो ऐसे ही मध्यकालीन युग में जो मुगल आए थे वो भूखे नंगे लोग ही थे। तो उन्होंने क्या किया, आक्रमण करे थे वो, तो भारत में आए, जो बहुत समृद्ध मंदिर हुआ करते थे उनके ऊपर हमला किया, उनको लूट लूट कर वो ले जाया करते थे। तो ये सब चीजें स्टार्ट हुई। और फिर अंग्रेज आ गए। अंग्रेज भी पैसों की भूखे थे, उनको पैसे चाहिए थे। भारत उस वक्त सोने की चिड़िया कहा जाता था, तो इसी सोने की चिड़िया ने आकर्षित किया था इन सब भूखे नंगे लोगों को। तो यहाँ पर क्या हुआ, 1810 से 1817 के बीच में जो ईस्ट इंडिया कंपनी आई, उनके अंडर कौन कौन से आते थे, बंगाल हो गया, मद्रास हो गया, बॉम्बे प्रेसिडेंसी आती थी। यहाँ पर उन्होंने अपने लिए एक ऐसे कानून बना लिए, जितने भी मंदिर इन प्रेसिडेंसीज के अंदर आते थे, तो ईस्ट इंडिया कंपनी ने अपने लिए ऐसे कानून बनाए ताकि इनकी कंपनी को ऐसी पावर मिल जाए कि यहाँ पर जितने भी मंदिर हैं उनके ऊपर वो कंट्रोल स्थापित कर सके। अब ये कंट्रोल स्थापित करने का एक सिस्टम आप समझिए, ये अंग्रेज जो आए थे देश के अंदर, वो कोई भी कानून बना रहे थे, कोई भी कानून बना रहे थे, वो इसलिए तो नहीं था कि वो जनता की भलाई कर सके, बिल्कुल भी नहीं। वो जनता की तो बिल्कुल भी भलाई नहीं करना चाहते थे, ना वो देश का उत्थान करना चाहते थे, वो तो इवन देश को लूटने आए थे। तो जो भी अंग्रेज कानून बना रहे थे, उन कानून का मेन मोटिव था कि सारा का सारा फायदा किसको मिले, अंग्रेजों को मिले। तो इन्होंने जो कानून बनाए थे वो कहीं ना कहीं अपने लिए जो मंदिरों में आए, जो इनकम आ रही थी, जो दान दक्षिणा आ रही थी, उनका यूज कर सके, उनका दुरुपयोग वो कर सके। यहाँ पर लिखा तो गया है कि कथित तौर पे उनकी आय और बंदोबस्ती का दुरुपयोग को रोकना था, एक्चुअल में ऐसा कहीं नहीं था। इनका काम था कि वहां पर जो दान, इनका दुरुपयोग तो इनका मतलब तो ये हो गया ना कि कहीं ना कहीं उस दान दक्षिणा का यूज कहीं जो क्रांतिकारी जो थे अपने लिए यूज ना कर लें, या जो मंदिर हैं, जो पुजारी हैं, ऐसे लोगों को ना दे दे जो देश को आजाद करवाना चाहते हैं, तो ये उनके लिए दुरुपयोग हो गया। एक्चुअल में तो इनको थोड़ा ना भला पड़ा था। उस वक्त इन्होंने अंग्रेजों ने पुलिस प्रशासन बनाया, तो पुलिस प्रशासन अपने लिए बनाया ना, ताकि वो अपना काम सही ढंग से चला सकें, लोगों को मार सके, बिना वजह लोगों को जेल में डाल सके। जो भी कानून उस वक्त आए थे, ये भले लोग तो थे नहीं, सीधी सी बात है। तो उन्होंने अपने लिए जो कानून बनाए वो अपने फायदे के लिए बनाए थे। तो यहाँ पर इन्होंने कानून बना लिए। इधर अठारह के अंदर अंग्रेजों ने धार्मिक बंदोबस्ती अधिनियम लागू किया, जिसके तहत मंदिरों का नियंत्रण अधिनियम के तहत गठित समितियों को सौंपा गया। यानी उन्होंने एक कमेटी बना दी, जिससे कम, जो कमेटी क्या करती थी, मंदिरों के ऊपर नियंत्रण करती थी। हालांकि सरकार ने और ज्यादा कंट्रोल करने के लिए मंदिरों के ऊपर न्यायिक यानी जुडिशियल जुडिक्शन, मंदिरों के मंदिरों में सिविल प्रक्रिया संहिता ये भी लेकर आए लेकर आए, आधिकारिक ट्रस्टी अधिनियम ये भी बनाया उन्होंने, और धार्मिक धर्मार्थ और धार्मिक ट्रस्ट अधिनियम 1920 इसके माध्यम से काफी प्रभाव बनाए रखा। 1925 में मद्रास हिंद मद्रास हिंदू धार्मिक बंदोबस्ती अधिनियम ये लेकर आए, जिसके तहत क्या हुआ, प्रांतीय सरकारों को बंदोबस्ती यानी कि दान दक्षिणा के मामलों पर कानून बनाने का अधिकार दिया। काफी सालों तक ये सब चीजें चलती रही और कानूनों ने इन जितने भी बोर्ड बनाए हुए थे उनको बहुत ज्यादा पावर दे दी थी, जिससे वो मंदिरों का प्रबंधन संभाल सकते थे, यानी मंदिरों को एडमिनिस्ट्रेट कर सकते थे, उनके प्रशासन को वो संभाल सकते थे। ये उन्होंने कानून बनाए उन्नीस सौ पच्चीस तक। थोड़ा बहुत एक आपके सामने ब्रीफ में चीजें लिख दी गई यहाँ पर। हमारा देश आजाद हो गया उन्नीस सौ सैंतालीस के अंदर। स्वतंत्रता के बाद क्या हुआ, ये जो 1925 का जो अधिनियम है, अलग-अलग राज्यों ने एक तरीके से अपने लिए ये सेम चीज अपना ली, ब्लूप्रिंट एक तरीके से ये सब चीजें कह सकते हैं कि after the independent 1925 act become the blueprint of various states to enact their own law to administer temples, यानी कि मंदिरों को कैसे चलाना है। तो काफी सारे राज्यों ने ये 1925 का जो अधिनियम है सेम टू सेम अपने लिए उठा लिया और जैसा पहले चलता आ रहा था उन्होंने वैसा ही चला लिया। तो ये आप समझ सकते हैं कि कहां से चीजें स्टार्ट हुई थी। क्लियर हुआ यहाँ पर। पहला ऐसा अधिनियम मद्रास हिंदू धार्मिक और धर्मांध बंदोबस्ती अधिनियम था, जिसे मद्रास ने उन्नीस सौ इक्यावन में पारित किया था, जिसने एच आर एंड सी विभाग द्वारा मंदिरों की देखरेख का मार्ग प्रशस्त किया था कि कैसे मंदिरों के ऊपर कंट्रोल किया जाए, कैसे उनका प्रशासन किया जाए, और एक कार्यकारी अधिकारी की नियुक्ति का प्रावधान किया था। एक, एक ऑफिसर बना दिया जाएगा, एक एग्जीक्यूटिव ऑफिसर होगा, वो इन सब चीजों को देखेगा। सारी चीजें सरकार के अंडर चीजें चल रही थी।
लगभग उसी समय बिहार में भी इसी तरह का एक कानून भी आ गया था। जैसा मद्रास में लेकर आए, ऐसा बिहार में एक और कानून आ गया। मद्रास के कानून को क्या हुआ, अदालत ने खारिज कर दिया था कि भई आपने जो चीजें चलाई हैं, आपने Hindu temples को कंट्रोल करने के लिए जो भी चीजें रखी हैं वो गलत हैं। लेकिन मद्रास ने क्या किया, 1959 के अंदर कुछ संशोधन कर दिए, कुछ फेरबदल कर दिया और एक नया कानून लेकर आ गए। मतलब थोड़ी आपने तो 1951, 51 वाला बंद किया है, कोई ना, हम उसके अंदर थोड़ा बहुत संशोधन कर देते हैं, संशोधन करके उसको नया बना देंगे और कहेंगे कि ये तो नया वाला है, हम इसके द्वारा अपना कंट्रोल जो मंदिरों के ऊपर स्थापित कर देंगे। ये सब चीजें उन्होंने कर ली। आज दक्षिण भारत के अधिकांश राज्य अधिकांश राज्य मंदिरों को नियंत्रण करने के लिए इसी तरह के कानूनी ढांचे का पालन करते हैं। यह तर्क दिया जाता है कि सभी जातियों को Hindu Hindu स्थानों पर Hindu स्थानों या पूजा में प्रवेश की अनुमति सुनिश्चित करने के लिए सरकार का हस्तक्षेप आवश्यक है। ये जैसे मैंने आपको स्टार्टिंग में कहा ना, क्यों बोल रहे हैं ये, इसलिए बोल रहे हैं कि सरकार अपने डिफेंड कैसे करती है। अरे अगर हमने ये टेम्पल के ऊपर कंट्रोल नहीं रखा तो क्या होगा, तो यहाँ पर हस्तक्षेप मतलब कि जो एक भेदभावपूर्ण नीति है, डिस्क्रिमिनेशन यहाँ पर आ जाएगा। जो कम्युनिटीज हैं वो कुछ एक ऐसी एसटी कम्युनिटीज होगी, उनको एंटर नहीं करने दिया जाएगा, तो सरकारी हस्तक्षेप आवश्यक हो जाता है। ये बात सरकार ने डिफेंड करने के लिए बोलती है Hindu मंदिर के ऊपर। क्लियर हुआ? अब मंदिरों को सरकारी नियंत्रण से मुक्त करने की मांग कितनी पुरानी है, अभी तो उठी नहीं है भाई। आपने देखा वो लड्डू विवाद हो गया, तो क्या एकदम से अचानक से ये आ, सब चीजें उठने लग गई है, मांग उठने लग गई? ऐसा नहीं है। आरएसएस ने 1959 के अंदर ये सब चीजें स्टार्ट कर दी थी, यानी इन्होंने रिजोल्यूशन पास कर दिया था कि मंदिरों को एक तरीके से सरकारी नियंत्रण से बाहर लाया जाए। तो एक अखिल भारतीय प्रतिनिधि सभा एबीपी जिसको कहेंगे, एक टॉप डिसीजन मेकिंग बॉडी है उसकी आरएसएस की, उन्होंने उत्तर प्रदेश सरकार के सामने ये बात बोली थी कि जो to take step to return this, यानी काशी विश्वनाथ टेम्पल को हिंदुओं को वापस किया वापस किया जाए। The resolution noted that the tendency of government to establish its control and monopoly directly or indirectly over the various spheres of life is becoming more and more pronounced over the last the few years. मतलब कि सरकार का जिस तरीके से एक हम झुकाव देखते जा रहे हैं या फिर उनकी प्रवृत्ति देखते जा रहे हैं, वो मोनोपोली लेके आ रहे हैं, कंट्रोल स्थापित करते जा रहे हैं मंदिरों के ऊपर, ताकि जहां पर भी जित मतलब कि उनको इतनी पावर मिलती जा रही है, ऐसे कानून वो बनाते जा रहे हैं, जितने सालों में ये सब चीजें हो रही हैं, तो उन्होंने अपने लिए ऐसे कानून बना लिए कि वो मंदिरों पर अच्छे से अपना कंट्रोल स्थापित कर सकें। और ये पिछले कुछ सालों से ये बात स्पष्ट होती जा रही है, ये बात उन्होंने बोली। 1988 के अंदर अखिल भारतीय कार्यकारी मंडल ABKM, जो आरएसएस की एक तरीके से बॉडी समझ लो, उन्होंने विभिन्न राज्यों से Hindu समाज की वैध मांग पर प्रतिक्रिया देने और मंदिरों को Hindu भक्तों के सही प्रतिनिधियों को सौंपने का आह्वान किया था। 1988 की बात है। ए बी के एम ने प्रस्ताव में कहा था कि मंदिरों पर सरकारी नियंत्रण क्या है, अनुचित है, अन्यायपूर्ण है, भेदभावपूर्ण है। और यह भी आरोप लगाया जो सरकारें हैं मंदिरों के विशाल, जो विशाल मंदिर हैं तो उन्होंने क्यों कंट्रोल कर रखा है, क्योंकि सरकारें जो मंदिरों के विशाल धन पर नजर रखते हुए उन पर कब्जा कर रही हैं। ये बात ए बी के एम ने बोली थी 1988 के अंदर। दक्षिण भारत में जो धार्मिक जो रिलीजियस लीडर है वो समय समय पर मंदिरों पर नियंत्रण भी रखते हैं। 1970 के दशक की शुरुआत में ही इस मुद्दे को उठाया VHP यानी Vishwa Hindu Parishad ने। 2021 में फरीदाबाद में अपनी बैठक में एक प्रस्ताव पारित किया डब्ल्यू VHP ने, Vishwa Hindu Parishad ने, जिसमें मंदिरों को सरकारी नियंत्रण से मुक्त करने की बात बोली और एक केंद्रीय कानून बनाने की मांग वहां पर की गई थी। पिछले 10 सालों में भाजपा अक्सर आरएसएस की बात को दोहराती रही है। पिछले साल तेलंगाना में एक रैली में प्रधानमंत्री मोदी जी ने तमिलनाडु सरकार पर Hindu मंदिरों पर कब्जा करने के आरोप भी लगाए थे और इस आरोप को जो तमिलनाडु के जो तत्कालीन मुख्यमंत्री हैं एम के स्टालिन जी, उन्होंने क्या किया, जोरदार इसका खंडन भी किया। उन्होंने कहा ये सब झूठ है। पूर्व भाजपा सांसद सत्यपाल सिंह ने 2017 और 2019 में संसद में मंदिरों को सरकारी नियंत्रण से मुक्त करने के लिए एक प्राइवेट बिल भी लेकर आए थे। प्राइवेट बिल, अगर ये मंत्री, ये देखिए ये एमपी हैं, पूर्व है क्या, बीजेपी एमपी हैं, ये मेंबर ऑफ पार्लियामेंट है। मेंबर ऑफ पार्लियामेंट अगर वो मंत्री नहीं है, मंत्री भी बिल लेकर आते हैं, अगर वो मंत्री नहीं है तो उनका जो बिल लेकर आएंगे उनको प्राइवेट बिल बोलेंगे। अगर ये मंत्री होते तो उनको प्राइवेट बिल ना बोलते। तो ये सब चीजें मैं आपको थोड़ा बहुत डिफरेंशिएशन इनके बारे में बता भी रहा हूँ। दिसंबर 2019 में उत्तराखंड में क्या हुआ, अभी हाल ही के कुछ पांच साल पहले की बात है। त्रिवेंद्र सिंह रावत की सरकार ने चार धाम मंदिरों और 49 अन्य मंदिरों को प्रशासन यानी प्रबंधन के लिए, उनके ऊपर कंट्रोल करने के लिए एक बोर्ड की स्थापना करने के लिए उत्तराखंड चार धाम देवस्थानम प्रबंधन अधिनियम ये एक्ट लेकर आए, उन लागू किया। वहां पर इस एक्ट के आते ही उत्तराखंड में क्या हुआ, जो पुजारी हैं, जो वहां के स्थानीय जो लोग हैं, जो वहां स्थानीय जो राजनेता हैं, उन्होंने विरोध किया और पुष्कर सिंह धामी सरकार ने 2021 में इस अधिनियम को वापस ले लिया और बोर्ड को समाप्त कर दिया। 2023 में मध्य में शिवराज सिंह चौहान की जो भाजपा सरकार ने राज्य में मंदिरों पर मंदिरों पर राज्य के नियंत्रण को थोड़ा ढीला कर दिया। आ, ऐसा नहीं है कि बोले कि बीजेपी अपनी बात को दोहरा रही है तो जहां पर बीजेपी है क्या वहां पर सरकारों ने क्या अपना कंट्रोल खत्म कर दिया मंदिरों के ऊपर? नहीं, ऐसा नहीं है, उन्होंने कर रखा है, लेकिन यहां पर यह बात बोली गई है उन्होंने अपना कंट्रोल थोड़ा ढीला कर दिया है। क्लियर। कर्नाटका में बसवराज बोम्मई की सरकार ने भी इसी तरह के कदमों की घोषणा की थी, लेकिन मुख्यमंत्री के पद छोड़ने से पहले उन्हें वो लागू नहीं कर पाए।
अब इस स्थिति की अभी कानूनी स्थिति, इस मुद्दे पर कानूनी स्थिति क्या है इसको जाने तो देखिए, मंदिरों पर सरकारी नियंत्रण से मुक्त करने के पक्ष में तर्क दिए गए हैं, लेकिन अदालत यानी कोर्ट जो है वो हस्तक्षेप करने की अनिच्छुक है, वो इनमें इंटर, इंटर, इंटरफेरेंस करना नहीं चाहती। क्यों नहीं करना चाहती, इसके भी अब रीजन है, उसको भी हम देखेंगे। सबसे पहले 1954 में शिरूर मठ मामले में Supreme Court ने माना था कि अगर कोई ऐसा कानून है जो धार्मिक संप्रदाय के प्रशासन के अधिकार को छीन लेता है, मतलब कि आपका रिलीजियस, आप कोई भी एडमिनिस्ट्रेशन कर रहे हैं, एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ रिलीजियस है, आप वो काम कर रहे हैं और आपके उस काम को छीन लिया जा रहा है, तो इसे किसी और किसी दूसरी अथॉरिटी को सौंप दिया जा रहा है। आर्टिकल 26 क्लोज डी, प्रत्येक धार्मिक संप्रदाय या उसके किसी भी खंड को कानून के अनुसार संपत्ति या प्रशासन करने का अधिकार होगा। तो अगर आप उसको किसी दूसरी अथॉरिटी को सौंप रहे हो तो वो गारंटीकृत जो फंडामेंटल राइट है उनका उल्लंघन होगा, ये Supreme Court ने बात बोली थी। लेकिन राज्य को धार्मिक या धर्मांध संस्थान या बंदोबस्ती के प्रशासन के अधिकार को विनियमित करने का सामान्य अधिकार है, ये माना जाता है। मतलब एक तरफ तो Supreme Court बोलता है कि आपने किसी की धार्मिक एडमिनिस्ट्रेशन है, वो रिलीजियस एडमिनिस्ट्रेशन हो रहा है, अपने धर्म को प्रशासन करना चाह रहा है, आप उसके उस अधिकार को छीन कर किसी और को दे रहे हैं, तो वो चीज गलत है। वो जो संविधान के अंदर उनको फंडामेंटल राइट दिया गया है उसका उल्लंघन हो रहा है। लेकिन सरकार, राज्य सरकार यहाँ क्या बोल रही है कि उनके पास भी ऐसी पावर है कि वो वहां पर ऐसे कानून बना सकती है जिस तरीके की कानूनी ऐसी व्यवस्थाएं हैं जो धर्म यानी रिलीजियस और जो रिलीजियस इंस्टीट्यूशन है उनके ऊपर कंट्रोल कर सकती है। तो दोनों ही बातें कॉन्ट्राडिक्शन यहां पर लगती हैं। रतिलाल पंचंद गांधी वर्सेस बॉम्बे राज्य 1954 में Supreme Court ने यह बात बोली कि धर्म के मामले में धार्मिक निकाय को दिया गया प्रबंधन का कार्य, प्रबंधन का अधिकार एक मौलिक अधिकार है जिसे कोई भी कानून नहीं छीन सकता। समय समय पर Supreme Court ने बात बोली है। हालांकि राज्य वैध कानूनों के माध्यम से ट्रस्ट संपत्तियों के प्रशासन को विनियमित कर सकता है। वहीं एक और ऐसा कानून लेके आ जाते हैं राज्य कि बहुत बोलते हैं कि हम ट्रस्ट के माध्यम से वहां के प्रशासन को कंट्रोल कर सकते हैं, अपने अकॉर्डिंग चला सकते हैं। पन्नालाल बंसीलाल पीती बनाम आंध्र प्रदेश राज्य 1996 में Supreme Court ने ऐसे कानून की वैधता को बरकरार रखा जो Hindu धार्मिक संस्था या बंदोबस्ती का प्रशासन करने वाले ट्रस्ट की अध्यक्षता पर वंशानुगत अधिकार को समाप्त कर देता है और इसे इस तर्क को भी खारिज कर दिया कि कानून सभी धर्मों पर समान रूप से लागू होना चाहिए। 2022 में वकील अश्विनी उपाध्याय ने मंदिरों को सरकारी नियंत्रण से मुक्त करने के लिए Supreme Court में एक रिट याचिका दायर भी की थी। हालांकि Supreme Court ने यह बात बोली कि मौजूदा व्यवस्था के तहत मंदिरों ने केवल अपने मंदिरों को ही नहीं बल्कि समाज की एक बड़ी जरूरत को पूरा किया है। अब इसे उल्टने से समय पीछे चला जाएगा और उन दिनों की ओर जब मंदिर धर्म के केंद्र धन के संस्थान बन गए थे, धन के स्थान बन गए थे। तो ये बात Supreme Court ने बोली। तो उपाध्याय जी ने क्या किया, अपनी याचिका जो वो वापस ले ली थी। क्लियर हुआ? तो ये हो गई आपके सामने एक हिस्ट्री की हिन्दू मंदिर के ऊपर कैसे कंट्रोल स्थापित किया गया है। बार बार जो मांग उठती जा रही है वो अपने एक तरीके से पक्ष में बात बोल रहे हैं कि Hindu के Hindu समुदाय को जो उसका सही ढंग से संचालन कर सके, एडमिनिस्ट्रेशन कर सके, उन लोगों को सौंप दिया जाना चाहिए। वहीं सरकार का अपना तर्क है, अगर हम ऐसा करेंगे तो क्या चीज़ें गलत हो सकती हैं। I hope so ये सब चीज़ें आपको समझ में आ गई होंगी। पीडीएफ के लिए मैं फिर से बता देता हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक टेलीग्राम का चैनल का लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहां से इस वीडियो की पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हैं। और आपकी राय क्या है इस विषय के ऊपर वो भी आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। आपको कुछ भी चीज़ें समझ नहीं आई तो वो भी आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। डेफिनेटली अगली वीडियो में उसको हम रिजोल्व करने की कोशिश करेंगे। तो बस आज के लिए इतना ही था इस वीडियो में। Thanks for.